Hello viewers, आज हम करेंगे combined higher secondary level exam CBT exam में पूछे गए सम्स। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन क्या है। तो देखिए क्वेश्चन है, the radius of a circle is 18 centimetre and angle made by chord A B at the centre of this circle is 60 degree, then what is the length of this chord. तो फिगर देखें तो आप फिगर देखिए, यहाँ पर ये एक सर्कल है जिसका सेंटर ओ है और रेडियस कितना है 18 सेंटीमीटर, ए बी 18 और ए बी 18 सेंटीमीटर। तो एंगल मेड बाय कॉर्ड, ये कॉर्ड ए बी है, ए बी कॉर्ड ये सेंटर से कितना एंगल बनाया है 60 डिग्री, 60 डिग्री बना रहा है सेंटर से। So what is the length of the chord, ये कॉर्ड का लेंथ हमको निकालना है। तो क्या करेंगे, देखिए ये 60 डिग्री है और ये 18 सेंटीमीटर और ये भी 18 सेंटीमीटर, ये रेडियस ऑफ सर्कल। तो ये, ये क्या हो गया, ये हो गया आइसोसेलेस ट्रायंगल, क्योंकि दोनों साइड्स इक्वल है आइसोसेलेस ट्रायंगल का। अगर ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है तो ये एंगल और ये एंगल इक्वल होगा, बेस एंगल आर इक्वल होता है आइसोसेलेस ट्रायंगल का, ठीक है, माने दोनों एंगल इक्वल है। तो ये तो 60 हो गया, ठीक है, ये पोर्शन आप 60 हो गया और ये एंगल इक्वल हो गया। मान लीजिए ये एंगल हम ये एंगल एक्स लिए और ये एंगल भी हम एक्स लिए, तो दोनों इक्वल है। एक्स प्लस एक्स कितना होगा, एक्स प्लस एक्स, क्योंकि 180 में से हम 60 माइनस कर दे रहे हैं, क्योंकि एक ट्रायंगल तीनों एंगल मिलके 180 होता है और उसमें से एक एंगल है 160 डिग्री, उसको माइनस कर दिए तो कितना होगा ये 120 डिग्री, 60 डिग्री माइनस करने से, और एक्स प्लस एक्स कितना होगा 2x, ठीक है, और ये टू वन, टू, टू वन जा टू, टू सिक्सटी जा, टू सिक्सटी जा वन ट्वेंटी, तो सी एक्स कितना आया, एक्स की वैल्यू 60 डिग्री आया, तो ये भी 60 है, ये भी 60 है, यानी तीनों एंगल मेरा 60 डिग्री आ रहा है। तो ये क्या हो गया मेरा इक्विलेटरल ट्रायंगल, ये तीनों एंगल 60 डिग्री होने से मेरा ये इक्विलेटरल ट्रायंगल होता है, और इक्विलेटरल ट्रायंगल का सभी साइड सभी भुजाएँ बराबर होती हैं। तो अगर ये 18 है और ये 18 है तो ये भी 18 होगा, 18 सेंटीमीटर, तो ए बी का लेंथ कितना होगा 18 सेंटीमीटर। तो देखिए 18 है यहाँ पर, देखिए बी नंबर 18 है, ठीक है, तो बी इज़ द आंसर. अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद देखने के लिए।